नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आपके साथ मैं हूं रोहित रंजन और Shankhnaad का कारवां, Shankhnaad का कारवां पहुंच चुका है जौनपुर। ये जौनपुर है भैया, देखिए जौनपुर वो शहर है जिसकी ऐतिहासिक परंपरा को कम से कम लोगों ने किताबों में भी पढ़ा, लेकिन आज, लेकिन आज की सियासत में दरअसल 2012 के पन्ने से अगर उठा के देखें तो वहां पे भगवा आंधी को ढूंढा जाता था और इस बार कमल खिल गया। लेकिन अब क्या है 2019 के बाद, हालांकि यहां पे जब गठबंधन हुई तो बीएसपी और samajwadi party ने पूरा दम दिखाया, लेकिन अब, अब इस बार क्या समीकरण वही सेट कर पाएगी सत्ताधारी दल बीजेपी जौनपुर में? और जौनपुर की जनता से जुड़े जो मुद्दे हैं उन मुद्दों का क्या यहां की सरकार ने हल निकाल के रख दिया है, या फिर बदलाव की बात 22 में जो कही, कही जा रही है साइकिल की तरफ से, वो दरअसल बदलाव जौनपुर की जनता ने करने का ठान लिया है या सोच लिया है। इस पर भी सवाल होगा, इस पर भी Shankhnaad होगा। तो सबसे पहले आपको जौनपुर की जनता से मिलवाते हैं, तो तालियों के साथ स्वागत कीजिए जौनपुर की जनता का। बहुत बहुत शुक्रिया आपका zee hindustan के साथ जुड़ने के लिए, और आभार के साथ मैं शुरुआत करूंगा इस रिपोर्ट के साथ। यह रिपोर्ट जौनपुर से जुड़ी हुई है। इस रिपोर्ट को सबसे पहले आप देखिए, सुनिए, समझिए और उसके बाद होगा सवालों का Shankhnaad. जो पार्टी के होंगे चेहरे वो देंगे सीधा जवाब। करते हैं Shankhnaad.
जय जय श्री राम, जय जय श्री राम, जय जय श्री राम।
पूर्वांचल की जौनपुर विधानसभा सीट काफी अहम मानी जाती है। यहाँ कुल 9 विधानसभा क्षेत्र हैं। 2012 के विधानसभा चुनाव में सिर्फ एक सीट जीतने वाली बीजेपी ने 2017 के विधानसभा चुनाव में चौंकाने वाला प्रदर्शन किया था। साल 2017 के चुनाव में 9 में से 5 सीट पर बीजेपी और उनके सहयोगी दल अपना दल ने जीत दर्ज की थी। 3 सीट पर samajwadi party को सफलता मिली थी और एक सीट बीएसपी के खाते में गई थी। यहाँ कुछ सीटों पर मुस्लिम मतदाताओं की संख्या काफी ज्यादा है। साल 2017 के चुनाव में जौनपुर सदर विधानसभा सीट पर शिया मुसलमानों ने बीजेपी के पक्ष में वोटिंग की थी। इसी का नतीजा था कि बीजेपी के गिरीश चंद्र यादव को 90,000 के करीब वोट मिले और वो इस सीट पर विजयी घोषित हुए। जौनपुर पूर्व सांसद और बाहुबली धनंजय सिंह की सीट भी मानी जाती है। धनंजय सिंह की पत्नी श्रीकला रेड्डी ने जिला पंचायत अध्यक्ष चुनाव में बड़े अंतर से जीत दर्ज की है। जौनपुर में सड़कें, बिजली, पानी और पार्क का मुद्दा इस चुनाव में हावी रहने वाला है। इन मुद्दों पर यहाँ के लोगों की अलग-अलग राय भी है।
एक बड़े वर्ग का कहना है कि पहले के मुकाबले जौनपुर की सड़कें काफी बेहतर हुई हैं। बिजली अब 18 से 20 घंटे आ रही है और पानी की व्यवस्था भी ठीक है। वहीं कुछ लोगों का कहना है कि यहाँ विकास के नाम पर नील बटे सन्नाटा है, सड़कों पर बड़े-बड़े गड्ढे हैं और बिजली नहीं आती। इस बार जौनपुर में मुकाबला 2017 के मुकाबले ज्यादा कड़ा है, क्योंकि samajwadi party को यादव और मुस्लिम वोट पर भरोसा है तो बीजेपी हिंदुत्व और विकास के नाम पर ताल ठोक रही है। वहीं बीएसपी के साथ दलित वोट भी समीकरण बिगाड़ने की क्षमता रखता है। Bureau report, Zee media.
तो zee hindustan का ये Shankhnaad का रथ अब जौनपुर पहुंचा है। तो ऐसा है भैया, जौनपुर शिक्षा के मामले में यहाँ कहा जाता है ना कि ये यहाँ पे एक गांव है जहाँ पे कहा जाता है कि हर गांव में एक आईएएस आईपीएस रहते हैं। तो ये विकास, ये विकास, ये विकास मेरे लिए तो भैया जौनपुर ही है पूरा। आप बताइएगा गांव का नाम आपके पास जब आएंगे, लेकिन ये जरूर है कि इस गांव के साथ जौनपुर भी जुड़ा, इसलिए जौनपुर का नाम आगे बढ़ा। लेकिन जौनपुर में क्या तमाम व्यवस्थाएं हैं? क्या आज तक जौनपुर जिस चीज को महसूस करना चाह रहा था वो मिला? क्योंकि मैंने यहां देखा समस्या ट्रैफिक की रही, मैंने यहां देखा कि लोगों के पास रोजगार अभी भी मुद्दा है। इन मुद्दों के साथ साथ देश में जो आज कई मुद्दे हैं उन मुद्दों पर भी बात होगी, उन मुद्दों के साथ सवाल भी होगा। लेकिन सबसे पहले जौनपुर की जनता से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि अब वक्त है आपके आपके अपने अपने चेहरे जो कम से कम हमारे साथ यहाँ मंच पे मिले हैं, मंच पे बैठे हैं, उनसे मिलवाऊं। तालियां बजती रहनी चाहिए हर किसी के लिए, किसी भी पार्टी से आप क्यों ना हो। तो सबसे पहले मिलिए, हमारे साथ हैं बीजेपी से सुरेंद्र सिंघानिया साहब। बहुत बहुत स्वागत है सिंघानिया साहब आपका। राहुल त्रिपाठी साहब हैं, प्रवक्ता है ये samajwadi party के। राहुल जी आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। विशाल सिंह है, शहर, शहर अध्यक्ष है कांग्रेस पार्टी के, बहुत बहुत स्वागत है विशाल जी आपका भी। और जेपी सिंह साहब है, नेता है बीएसपी के, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। तो शुरुआत करूं Shankhnaad की, और शुरुआत से परंपरा भी यही रहती है, सरकार आपकी है तो सवाल भी तो सबसे पहले आप ही से पूछे जाएंगे। सर माइक अपना अपना हाथ में ले ले तमाम मेहमान। अब मेरा छोटा सा सवाल है, हो सकता है कि बहुत जरूरी भी है ये। आप कह रहे हैं कि कमल फिर से खिलने वाला है, पूरे दमखम के साथ खिलने वाला है। ऐसा क्या है जो जौनपुर की जनता 2012 में आपको याद तक नहीं की, 2017 में भरोसा करके आई और 2022 में फिर कमल खिला देगी? ऐसा क्या होने वाला है?
सबसे पहले तो मैं जौनपुर की धरती पर zee hindustan के टीम का बहुत ही स्वागत करता हूं।
शुक्रिया।
हमारी ये जौनपुर की धरती मिलीजुली आबादी की धरती है और बहुत ही प्रेम मोहब्बत के साथ पिछले सत्तर वर्षों से आज़ादी के बाद से इस शहर का, इस जिले का रिकॉर्ड रहा है। यहाँ इस तरीके की ऐसी कोई घटना नहीं हुई जो आपकी मीडिया की सुर्खियां बन सके।
मीडिया की या बीजेपी को सूट करने वाले?
मीडिया की मीडिया की, बीजे नहीं बी, बी, बीजेपी की कोई सुर्खियाँ नहीं है।
नहीं, आप अगर मीडिया बोल रहे हैं तो फिर मैं बीजेपी बोलूँगा। क्यों बीजेपी को सूट नहीं करती क्या?
मेरा मेरा भाव,
आप राम, नहीं नहीं, मैं मैं अगर आप मीडिया पे आ रहे हैं तो फिर मैं पूछूँगा सर।
आदरणीय आदरणीय रोहित जी, मेरा भाव कहने के संबंध में मीडिया पे आरोप का नहीं था।
हाँ सर, राम मंदिर के साथ मथुरा का मंदिर बनाने का मुद्दा आप ऐसे वक्त पे उठाएँ आप, हम तो खबर दिखाएँ।
मेरा ये कहने का मतलब इस तरीके की घटनाएँ घटनाएँ घटनाएँ, दुर्घटनाएँ, इस तरीके की, इस तरीके की घटनाएँ और दुर्घटनाएँ जो होती है वो मीडिया की सुर्खियाँ बनती है।
हम्म।
और जहाँ तक राम मंदिर की बात है तो वो हिंदुस्तान हिंदुस्तान के करोड़ों लोगों की आस्था का प्रश्न है।
नहीं नहीं सर, आप आप अभी आप अभी विकास पे आइए, आप अभी विकास पे आइए सर, विकास पे आइए, राम मंदिर पे हम चलेंगे, पहले विकास पे आइए।
2017
हम्म
इस लोकतंत्र को 2017 की पहली सरकार ने लूट तंत्र में तब्दील कर दिया था।
हम्म हम्म
इस लोकतंत्र को 2017 के पहले की सरकार ने हल्ला बोल तंत्र में परिवर्तित कर दिया था और ये पूरी प्रदेश की और पूरे देश की जनता ने देखा और उसका परिणाम रहा कि भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व के ऊपर पूरे प्रदेश की जनता ने विश्वास किया।
हम्म हम्म
और कोई भी सरकार, विशेषकर भारतीय जनता पार्टी की सरकार, विकास में ही विश्वास करती है। और जो हमारी मूल जरूरतें हैं, सड़क है, बिजली है, रोजगार है, इन तीनों क्षेत्रों पे भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने भरपूर काम किया। आज बिजली की देन है कि प्रत्येक गांव में, प्रत्येक घर में बल्ब जल रहे हैं, बिजली आ रही है। किसान पानी भरने के लिए रात में उसको जागना नहीं पड़ रहा है। व्यापार के लिए शाम को जो बिजली की कटौती होती थी, आज पूरे जनपद और पूरे प्रदेश का व्यापारी सम्मान के साथ लाइट जला के अपना व्यापार कर रहा है।
ठीक है सर, अब मैं अगला सवाल पूछ लूं?
जी।
मैं इसलिए इंटरप्ट नहीं करता कि पहले दूसरा सवाल है, सब मेहमानों के साथ ऐसा ही वक्त दिया जाएगा।
नहीं नहीं नहीं, जरूर। जी जी
अब मैं दूसरा आता हूं, जो आपने एक वर्ड इस्तेमाल किया रोजगार, रोजगार पे आता हूं।
जी
सर, जौनपुर में इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट कितना हुआ जरा बता देंगे आपके कार्यकाल में?
जी। बहुत बहुत बढ़िया सवाल है आपका, बहुत बढ़िया सवाल है आपका। जहां तक आपने इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट की बात की, तो मुझे ये लगता है कि रोजगार लोग सिर्फ सरकारी नौकरियों में खोजते हैं। मैं एक छोटा सा उदाहरण आपको देना चाहता हूं कि मैं आपको छोटा सा एक उदाहरण देना चाहता हूं। इस जनपद में, इस जनपद में 20 से पच्चीस हजार कम से कम ई रिक्शे 2017 2014 की सरकार के बाद आए हैं।
एक सेकेंड, बोलने दीजिए, बोलने दीजिए।
ये हमारे केंद्र की सरकार माननीय नितिन गडकरी जी की देन है, नितिन गडकरी जी की देन है, जिन्होंने ई रिक्शे के रूप में यहाँ लोगों को रोजगार दिया। और अगर बीस हजार से ऊपर पच्चीस हजार के आसपास ई रिक्शे यहाँ चल रहे हैं, तो जहां तक मेरा मानना है कि वो पच्चीस हजार परिवार रोजगार में लगे हैं और प्रत्येक व्यक्ति कम से कम 500 से लेकर 700, 800, 1000 रुपए तक अर्निंग कर रहा है।
सर मैंने इंडस्ट्री पूछा, सर मैंने इंडस्ट्री पूछा, सर इंडस्ट्री पूछा, मैं ये कह रहा हूं सर, सर अब मैं काम कर, मैंने इंडस्ट्रियलाइजेशन बोला था सर, अब अब मैं आता हूं दूसरे पॉइंट पे।
आपने, आपका प्रश्न रोजगार पे शुरू हुआ, आप, आपका, आपका प्रश्न जी
बनारस का विकास हो रहा है, सब देख रहे हैं, अच्छी बातें कीजिए सर, जरूरी है।
जी जी।
इलाहाबाद पास में है, उसका डेवलपमेंट हो रहा है, वो भी हो रहा है, अच्छी बात है। अयोध्या फोकस आप कर रहे हैं, अच्छी बात है। सर जौनपुर से क्या खता हो गई, क्या गलती हो गई कि यहाँ के लोगों को ना मिले?
जौनपुर से कोई खता नहीं हुई है। और जौनपुर जौन जौनपुर का विकास आप देख सकते हैं। आज यहाँ इतनी योजनाएं आई हैं, इतनी इतनी जौनपुर में इतनी योजनाएं काम कर रही हैं, वो जनता देख रही है।
आइए आइए अपनी बात रखिए। हम्म हम्म
और ये आने वाले चुनाव में जनता अपने परिणाम से दिखाएगी कि भारतीय जनता पार्टी ने क्या विश्वास किया।
हम्म
हमने सड़कों से लेके बिजली तक, हमने सड़कों से लेके बिजली तक, पुराने पोखरों से लेके हमने गोमती के घाटों के ऊपर, हमने यहाँ की सीवर लाइन के लिए, हमने हर घर हर घर में नल के द्वारा पानी पहुंचाने का प्रयास किया है।
हम्म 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 ठीक है सर, एक आखिरी सवाल और है, एक आखिरी सवाल और है, एक आखिरी सवाल और है, उसके बाद मैं दूसरे मेहमान के पास चलूंगा।
ऐसा समाज समाज का ऐसा कोई क्षेत्र नहीं है जहां भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने विकास के लिए काम नहीं किया है। जी
आखिरी सवाल है सर, क्या बीजेपी के लिए और खास करके जौनपुर में चूंकि आप लोग तमाम बीजेपी के कार्यकर्ता हैं, जब जनता के बीच में जाएंगे और वो बोलेंगे कि महंगाई बहुत है तो वो मुद्दा होगा आपके लिए?
देखिए, आप कह रहे हैं, देखिए हमारे हमारे मित्र हमारे हमारे मित्र तेल की चर्चा कर रहे हैं।
अरे सर जवाब लेने के लिए वो बैठे हैं, आप इंतजार कीजिए। हम्म
डीजल पेट्रोल पूरी दुनिया में महंगा बिक रहा है।
हम्म
हालांकि डीजल और पेट्रोल उन देशों में सस्ता है जहां की इकोनॉमी आपसे छुपी नहीं है।
हम्म
सीरिया में डीजल पेट्रोल सस्ता है, अफगानिस्तान में डीजल पेट्रोल सस्ता है, वहां के जनता के हालात आप देख रहे हैं।
सर हिंदुस्तान की बात करते हैं, हिंदुस्तान की बात करते हैं, हिंदुस्तान।
वहां के मैं हिंदुस्तान की बात कर रहा हूं, मैं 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 हिंदुस्तान की जनता की ही बात कर रहा हूं।
मैं यहाँ के टैक्स पेयर और यहाँ की आम जनता की बात करूंगा सर। हाँ।
जहां तक तेल का विषय है, अगर वो महंगा था तो हमारी केंद्र की सरकार ने उसमें डिडक्शन किया, डीजल भी सस्ता हुआ और पेट्रोल भी सस्ता हुआ।
हम्म हम्म
रहा दूसरे तेल, सरसों के तेल की बात, सरसों के तेल की बात, किसान को जहां पैंतीस सौ रुपए सरसों की एमएसपी मिलती थी, आज वो सात हजार से ऊपर, आज वो
हम्म हम्म एक मिनट, अगर आप लोग एक पार्टी विशेष के कार्यकर्ता हो के शोर मचाने को समझ रहे हैं ये जीत है, तो फिर आप लोग गलत कर रहे हैं। फिर बीजेपी के मेहमान अगर शोर मचाएंगे, आपके चेहरे की तरफ से कोई बोलेगा तो फिर दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो सबको सुनिए, सबको ही सुनिए, कम से कम सुनिए। अगर मंच दिया है तो उनको सुनिए, सुनिए, सुनिए। हाँ चलिए सर।
जो जो सरसों किसान की पैंतीस सौ में एमएसपी में बिकती थी, आज वो सरसों सात हजार के ऊपर बिक रही है।
हम्म
आज इसलिए सरसों का तेल महंगा है।
किसान को क्या मिल रहा है सर?
सर, सरसों का मूल्य मिल रहा है उसको पैंतीस सौ की जगह सात हजार रुपए आज ओपन ओपन मार्केट में सरसों का मूल्य मिल रहा
हाँ, कहाँ? किसान किसान तो अभी भी सर, मैं मैं खबरिया चैनल से काम करता हुआ देखता हूँ, हमारे पास ऐसी कई रिपोर्ट है कि किसान अपने फसलों को बर्बाद कर दे रहा है कि उचित मूल्य नहीं मिल पा रहा, और हम जनता, आम जनता जो कहती है महंगाई है।
है। मैं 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 रोहित भाई से एक निवेदन करना चाहता हूं, वो किसी एक किसान की फसल मुझे बता दे जिसने सरसों की फसल को बर्बाद किया हो अपनी।
हम्म वो देखिए बहुत सारे हाथ खड़े हो गए, बहुत सारे हाथ खड़े हो गए।
एक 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 किसान पूरे हिंदुस्तान में, पूरे हिंदुस्तान में मैं निवेदन करूंगा, एक किसान का ऐसा खेत दिखा दे जिसने अपनी सरसों की फसल को बर्बाद की हो।
हाँ हाँ हाँ।
जिसने अपने गेहूं की फसल को बर्बाद की हो, जिसने अपने मक्के की फसल को बर्बाद की हो, किसान किसान को अगर किसी कारण से थोड़ा सा मूल्य भी कम मिल रहा है तो वो अपना खून पसीना गिरा के उस फसल को पैदा करता है।
हाँ हाँ। तो मतलब आप कह रहे हैं कि आपकी सरकार उचित मूल्य दे रही है। हाँ हाँ हाँ।
जो मूल रूप से किसान है वो अपनी किसान उस फसल को कभी खराब नहीं करेगा। मैं।
ठीक है।